तो गाइस Xianyun version 4.4 में playable character के लिस्ट में शामिल होने जा रही है। livestream के दौरान हम लोगों ने इसका गेम प्ले और kit देखा, जिससे हमें इसका गेम में क्या रोल होगा इसका आइडिया लगा। ये एक 5 स्टार Anemo unit होने वाली है जो कि Catalyst यूज करेगी। इसका kit थोड़ा controversial है, जहां कुछ लोगों को इसका प्ले स्टाइल अच्छा लगा, वहीं कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आया। तो अब ये क्वेश्चन आता है कि तुम्हें के लिए पुल करना चाहिए या नहीं, specially for those player who are F2P। Xianyun का जो पोटेंशियल है वो उसके यूनिक kit में लाई करता है, जो कि एबिलिटी है healing का, उसके साथ साथ ये सपोर्ट देती है plunging attack का। एक पावरफुल हीलर होने होना इसको एक वैल्यूएबल एसेट बनाता है, स्पेशली उनके लिए जिनके पास Baizhu और Kokomi जैसे कैरेक्टर्स नहीं है उनके party में। इसका जो Elemental Burst है वो ना ही सिर्फ इंस्टेंट healing देता है सारे कैरेक्टर्स को, बल्कि कंटिन्यूअस healing प्रोवाइड करता है ओवर टाइम, jean के जैसे। और जैसे कि इसका buff और healing scale करता है इसके Attack पे, तो ये ईजियर होगी बिल्ड करने में बिना किसी दूसरे चीज़ों को सैक्रिफाइस किए बिना। तो जो की एस्पेक्ट है Xianyun की एबिलिटी का वो ये है कि ये इन्हेंस करती है plunge attack damage दूसरे कैरेक्टर्स का। ये उन लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होगा जो कि Diluc और Xiao जैसे कैरेक्टर यूज करते हैं अपने लाइनअप में। Diluc रिलाई करता है एलिमेंटल इन्फ्यूजन पे, इसके बावजूद इसे बेनिफिट मिलेगा Xianyun के plunge attack buff का। Xiao जो कि गेम का एकलौता ऐसा कैरेक्टर है जो कि प्लंज अटैक से डैमेज देता है, वो Xianyun के प्लंज अटैक के साथ बहुत अच्छे से सिंक्रोनाइज करेगा। Xianyun का एलिमेंटल स्किल अलाउ करता है हाई जंप करने में और छोटी मोटी ग्लाइड्स करने में, जो कि यूजफुल होगा माउंटेन एरियाज को एक्सप्लोर करने में, जो आगे आने वाले अपडेट में Xianyun village आने वाला है उसमें यूजफुल होगा। ये स्किल हेल्प करेगा बहुत से लोगों को जिनके पास वनरर नहीं है। Xianyun को पुल करने का डिसीजन डिपेंड करता है तुम्हारे अप, अपने पर्सनल प्रीफरेंसेस पे और टीम कंपोजिशन पे। अगर तुम एक्सप्लोरेशन प्रायोरिटाइज करते हो एक ऐसे कैरेक्टर के साथ जिसके साथ मजा आए एक्सप्लोर करने में, तो तुम्हें Xianyun के साथ जाना चाहिए। और अगर तुम एक्सप्लोरेशन पे उतना फोकस नहीं करते, तुम्हें ऐसा कैरेक्टर चाहिए जो प्लंज अटैक करते हैं, तो इसका buff यूजफुल होगा तुम्हारे लिए और ये एज अ सपोर्ट वैल्यूएबल होगी। तो गाइज अगर तुम लोग Xianyun का एक गाइड बिल्ड वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो पे 20 लाइक्स कर देना, मैं वो वीडियो बना कर के डाल दूंगा कि Xianyun को कैसे परफेक्टली एक Anemo support की तरह बिल्ड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में या फिर स्ट्रीम पर। तो के लिए टाटा बाय बाय। इस वीडियो का लाइक एम है 20 लाइक्स, प्लीज़ कर देना, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you so much, bye bye.